सोचना बहुत अच्छी आदत है और हर कोई सोच समझ के ही काम करता है, लेकिन सोचने सोचने में ही कई बार क्या होता है कि हम ज़्यादा सोचने लगते हैं और कई बार ये जो ज़्यादा होता है ना, बहुत ज़्यादा हो जाता है। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बेहद ही खास और इम्पॉर्टेंट है कि ज़्यादा सोचने से कैसे बचें। जो सबसे पहला पॉइंट आ रहा है कि हमारे आसपास के जो लोग होते हैं वो हमें हर चीज़ में कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं और हम हर चीज़ में उनको सुनते रहते हैं। हमें लगता है कि हमें कुछ आता जाता नहीं है और जो सामने वाले हमें सुना रहे हैं या सामने वाले हमें बोल रहे हैं वही सही है, और उसका रिजल्ट क्या होता है कि कई बार हम अपने आप में ही डाउटफुल हो जाते हैं और ज्यादा सोचने लगते हैं। यहाँ पर कुल मिलाकर बात यही है कि लोगों को ना तो ज्यादा सुने और लोगों को ना तो ज्यादा बोलने दें। एंड फ्रेंड्स, इसी में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है कि कई बार आपने देखा होगा कि कुछ लोग बहुत दबंग पर्सनैलिटी के होते हैं कि अगर उनको किसी ने एक किलो तौल के दिया तो वो दो किलो तौल कर देते हैं, यानी कि उन्हें किसी को रिप्लाई करना होता है या एक्शन का जो रिएक्शन होता है वो फटाक से कर देते हैं। सो उनके दिल में तो कोई मलाल नहीं रहता है। लेकिन इसी के विपरीत कुछ ऐसे लोग होते हैं जो सोचते रह जाते हैं कि अगर सामने वाला मुझे ये बोल रहा है तो क्या मुझे ये बोलना चाहिए, या मेरे साथ ऐसा बिहेव कर रहा है क्या मुझे ऐसा करना चाहिए। और इसी के साथ साथ कई बार वो बहुत डर जाते हैं कि मैं बाद में किसी और से शिकायत करूंगा या किसी और को लेकर आऊंगा जो इसको जवाब देगा। हो सकता है कि कुछ लोगों की ये थिंकिंग और वो अपने आप को सही भी ठहराते हो, बट यहाँ पर बात यह आ रही है कि अगर आपने then and there लोगों का निपटारा नहीं किया है तो बाद में भी उसका अफसोस ना करें, मींस उस पर ज्यादा नहीं सोचें। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, कई बार हमारे साथ यही दिक्कत आती है कि जब हम लोगों को जवाब नहीं देते, लोग हमारी बेइज्जती कर जाते हैं या लोग हमें कुछ भी कह के चले जाते हैं, सो बाद में काफी टाइम तक हम अफसोस करते हैं, यानी कि उन चीजों के बारे में ही हम थिंकिंग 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 और ओवर थिंकिंग करने लगते हैं। अफसोस करने का या ओवर थिंकिंग करने का अपने आप को मौका ना दें। आपको लग रहा है कि जिसका निपटारा या जो गार्बेज जिस समय साफ करना है उसी समय साफ करते चलिए। साथ साथ फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट आता है कि कई बार हम ही लोगों में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो लोगों के बारे में ज्यादा सोचते हैं, उनको ज्यादा एनालाइज करते हैं, यानी कि खुद को तो समझा नहीं लेकिन दुनिया को समझने के लिए आतुर रहते हैं, लोगों के बारे में ज्यादा सुन रहे हैं, ज्यादा एनालाइज कर रहे हैं और अपने आप को बहुत ही वो ज्ञानी समझने लगते हैं। वो लोगों के साथ साथ चीजों को भी इतना ज्यादा एनालाइज करते हैं कि वो भूल ही जाते हैं कि उन्हें बोलना क्या है या उन्हें डिसीजन क्या लेना है, या वो अपनी आदतों में ही शुमार कर लेते हैं कि लोगों के बारे में ज्यादा सोचना। फ्रेंड्स, अगर इस तरीके की भी आदत जाने अनजाने डेवलप हो रही है, वो आदत भी छोड़ दीजिए। साथ साथ मैं हमेशा कहती हूँ कि अपने आप को बिजी रखें, यानी कि अपने आप को किसी काम धंधे में लगाएं और काम धंधे के साथ साथ यहाँ बिजी रखने के साथ साथ खुद को खुश रखें और खुद में इतनी काबिलियत रखें कि भाई पैसा कमा सकें। मुझे कई सारे लोगों ने लिख के भेजा कि भाई ये हमेशा पैसे पैसे की बात करती रहती हैं।
लेकिन बात यहाँ पर यही आ रही है कि भाई जब पैसा नहीं होता है तो हमारे खर्चे पूरे नहीं होते, खर्चे पूरे नहीं होते तो हम बाकी और सामाजिक चीज़ों पे भी पैसा नहीं खर्च कर पाते। सो फ्रेंड्स, टोटलिटी में क्या है कि हम और चीज़ों पे सोचने लगते हैं कि लोगों ने हमारे साथ ऐसा बिहेव क्यों किया, लोगों ने हमें इंपॉर्टेंस क्यों नहीं दी, लोगों ने हमें सम्मान क्यों नहीं दिया। अरे भाई पैसा ढंग से कमाओ, अपने आप चीज़ें आएंगी, अपने आप सम्मान मिलेगा और खुद को खुश भी रखोगे और ज़्यादा सोचने से भी बचोगे। और उसी के साथ साथ काम भी करो, पैसा भी कमाओ और खुद अपने आप पे भी पैसा खर्च करो, अपने फ्यूचर पे भी इन्वेस्ट करो, the same way अपने एंटरटेनमेंट पे भी खर्च करो। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से जब बिजी रहे, खुश रहे, पैसा भी कमाया, ज्यादा सोचने से अपने आप बच जाओगे। And friends, last but not the least, इस स्टेटमेंट को अपने जेहन पे बसा लीजिएगा कि अपनी काबिलियत पर हमेशा विश्वास करिएगा, यानी कि लाइफ में कभी कुछ भी हो जाएगा देख लेंगे, यानी कि I am competent enough कि कुछ भी हो जाए, so I am a fighter, I am competent enough और इतना काबिल हूँ कि भाई सारी चीज़ों को मैं अपने आप संभाल सकता हूँ। फ्रेंड्स, आपका दिमाग जब ये ओवर थिंकिंग ओवर थिंकिंग करना शुरू करेगा और आप अपने इस एक स्टेटमेंट से उसको तीर मारना शुरू करेंगे, देखिएगा ये जो ओवर थिंकिंग का बलून है कैसे गायब होता है। होप आपको पूरा का पूरा वीडियो पसंद आया होगा। सो इसको लाइक करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और कौन सा पॉइंट सबसे ज्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। हाँ, इस प्यारी सी फैमिली का पार्ट बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। So thanks a lot for giving me this much time.